लालगंज के पचदमिया में दलित सेना के नेता राकेश पासवान की हत्या के बाद भड़के आक्रोश के तीसरे दिन लालगंज बाजार में स्थिति सामान्य सी लगने लगी। लोगों की चहल पहल शुरू हुई, सुनसान सड़कों पर गाड़ियां दौड़ने लगी, दुकानें खुलने लगे। इसकी वजह थी हर चौक चौराहों पर सुरक्षा बलों की मुस्तैदी। मगर इन सब के बीच अचानक किसी ने एक अफवाह फैला दी कि उपद्रवियों द्वारा पुनः लालगंज बाजार को बंद कराया जा रहा है। फिर क्या था, देखते ही देखते सभी दुकानदारों ने अपनी दुकानें बंद करनी शुरू कर दी। आम आदमी से लेकर दुकानदारों में भय का माहौल बन गया। पुलिस प्रशासन से लेकर हर कोई अस्त व्यस्त नजर आने लगा। हालांकि ये सब क्षण भर के लिए हुआ। आनन फानन में सभी चौक चौराहों पर तैनात पुलिस पदाधिकारी और मजिस्ट्रेट के साथ कुछ सामाजिक कार्यकर्ता बाजार के लोगों को इसे अफवाह बताते हुए अपने अपने प्रतिष्ठानों को खोलने का अनुरोध किया, जिसके बाद दुकानदारों ने अपनी अपनी दुकानें खोलने लगे। मगर भय अभी भी व्यवसायियों में व्याप्त है। इस दौरान सूचना पर वरीय अधिकारियों की टीम भी लालगंज पहुंच गई।
प्रशासन लोग यहाँ से भागना चालू किया सब, हम लोग घबरा गए सर। क्या हुआ, मोटरसाइकिल पर दो उलट गए, एक, एक चार सौ सात चढ़ा था वो किसी को दो चार गो के चढ़ा के चला जाता। इतना ना माहौल खराब हो गया कि सर हम लोग क्या रुकना यहाँ पर मुश्किल हो गया।
ये सब केवल अफवाहों पर ये सब हो गया,
अफवाहों पर हुआ कि क्या हुआ सर, हम लोग देखने नहीं गए सर।
मतलब कोई आया नहीं ना आपको कुछ कहने, कोई कहने नहीं ना आया कि बंद की।
ना इधर तो सर कोई नहीं आया है, ना कोई नहीं सर कहने आया है। इतना माहौल सर खराब हो गया, क्या करूँ। जिस दिन हत्या जो हुई उधर शाम खाली प्रशासन लोग यहाँ से भागना चालू किया तो हम लोग यहाँ दुकान हाली हाली बंद कर गए। अब दुकान में कैसे गिर जाते पड़ जाते तो कोई अथी नहीं है सर।
आज अचानक अफवाह उड़ी और पूरा बंद होने लगा।
हाँ, पूरा Market सर बंद होने लगा। ऐसा माहौल हो गया सर, हम लोग कहता हूँ हो जाता कि हम तब क्या हो जाएगा।
हुआ था, आप लोग तो दुकान खोले थे सुबह से,
दुकान खोले थे, दुकान में बैठे हुए थे, साफ सफाई करके बैठे हैं। उसके बाद एकाएक जो है पुलिस वाले भागने लगे और भी लोग जो है भागने लगे कि मतलब उधर से आ रहा है, लूटपाट कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, तोड़ फोड़ कर रहा है। हम लोगों भी सामान जैसे तैसे बाहर भीतर फेंका, लग रहा था कि हार्ट अटैक आ जाएगा, इतना घबराहट हो गया और किसी तरह बंद किया। फिर बाहर आए तो पुलिस वाले बोल रहे हैं कि खोलिए खोलिए।
मतलब एक डर आज भी है,
हाँ, डर तो पूरा पूरा Market का स्थिति देखिए, जो भी है सचेत अवस्था में खोल रखे हैं कि एकदम एक सेकंड में शटर खोल बंद करेंगे
मतलब थोड़ी सी हिम्मत जुटाए थे सुबह में लोग।
सुबह में। हाँ, हम लोगों ने तो पूरे फुल फ्लेज दुकान खोला था, जैसे आम मतलब कि नॉर्मल डे में खोलते हैं वैसे खोले हैं।
अच्छा, तो किसी किसी को दौड़ते भागते आप मतलब देखिए, ऐसा कोई बंद उनके
हाँ, दौड़ते भागते देखा, कुछ कुछ भगदड़ की तरह दिखा था।
कोई बंद कराने नहीं ना आया था, कोई बंद कराने नहीं ना आया था।
प्रशासन भी भागा नहीं, कोई बंद कराने नहीं आया।
अफवाह फैल दिया, उधर से कोई बोला कि आ रहे हैं, ऐसे ऐसे लोग शटर गिराने लगे, जबकि हर चौक चौराहे पे पुलिस खड़ी है और हम लोग निर्भय कर रहे हैं जनता को कि आप निर्भय होकर दुकान खोलिए, कुछ भी नहीं हो। कल
तो ये लोग ये लोग कह रहे हैं कि ऐसी हवा उड़ी कि पुलिस वाले भी भागने लगे।
नहीं नहीं, पुलिस वाला पहले अपना जान देगा, उसके बाद भागेगा, तब निश्चिंत रहिए, आ, कुछ भी नहीं होगा लालगंज में, इसका विश्वास हम दिला रहे हैं। और हम लोग अपने से कैंप कर रहे हैं, जो लोग हल्का फुल्का डरे भी हुए हैं वो लोग निश्चिंत होकर खोले।
कोई आए ऐसे।
कल में और आज में बहुत फर्क है, कल सहानुभूति था, आज हम लोग अगर कुछ भी कार्रवाई करेंगे किसी को नहीं छोड़ेंगे।